नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ONLINE Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे भर्ती में अगर आपने आवेदन कर दिया है तो आवेदन करने के बाद भर्ती पूरी हो और आपको नौकरी मिले या फिर भर्ती लटकी रहे, कोई किसी प्रकार का आपके पास कोई अधिकार नहीं है। इस प्रकार के जो आदेश हैं वो जारी किए गए हैं और ये मेरा कहना नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का कहना है। इसके साथ ही अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर हर घर में नौकरी मिलेगी, ऐसा कहना है मुख्यमंत्री का। साथ ही अगर बात की जाए और भी तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में, चाहे वो बात करें अड़तालीस हज़ार को लेकर या फिर बात करें प्राथमिक स्कूलों के अंदर एक शिक्षक के बारे में, इसके अलावा शिक्षकों के रिटायरमेंट की उम्र के बारे में। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आप सभी को जानकारी सबसे पहले मिलती है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहेंगे। शुरुआत करते हैं सबसे बड़ी अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है कि भाई भर्ती का विज्ञापन जारी हो गया। विज्ञापन जारी होने के बाद आपने आवेदन कर दिए और आवेदन करने के बाद आपको नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसका फैसला आप नहीं ले सकते हैं और ना ही आपके पास कोई अधिकार है। ऐसा सुप्रीम कोर्ट कहता है, मैं नहीं। क्योंकि आमतौर पर आप सभी ने देखा होगा कि भर्ती का विज्ञापन जारी हो जाता है और जब भर्ती का विज्ञापन जारी हो जाता है तो उसके अंदर आप आवेदन कर देते हैं। आवेदन करने के बाद अभ्यर्थी चाहते हैं कि 40 से 45 दिनों के अंदर उनको नौकरी मिल जाए या फिर भर्ती को पूरा कर दिया जाए। हालांकि भर्तियों के अंदर आप जानते हैं दो दो तीन तीन साल तक भर्तियां लटकी रहती हैं। अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन देते हैं, न्यायालय में जाकर मांग करते हैं कि भाई भर्ती को जल्दी से पूरा कर दो, लेकिन न्यायालय क्या कहती है ये भी आपको पता होना चाहिए। न्यायालय कहती है कि भर्ती का विज्ञापन जारी हो जाने के बाद, आवेदन करने के बाद अभ्यर्थियों के पास में कोई अधिकार नहीं है कि उनके मुताबिक भर्ती जल्द पूरी हो जाए। यहाँ पे आप सभी के सामने लिखा भी हुआ है कि आवेदन करने से भर्ती प्रक्रिया पूरी करने को लेकर जोर देने का अधिकार आपके पास नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नौकरी के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी इस बात पर जोर देने का कोई कानूनी अधिकार नहीं है कि यहाँ पे आपकी जो भर्ती है उसको पूरा किया जाए। भले ही चुनाव आप सभी के सात से आठ दिन के अंदर पूरे होकर यहाँ पे मुख्यमंत्री से लेकर प्रधानमंत्री तक बन जाएंगे, लेकिन जब बात आएगी छात्रों को रोजगार देने की तो वहाँ पर इस प्रकार का कोई भी आपके पास प्रावधान नहीं होगा और आपकी भर्ती पाँच साल, छः साल, सात साल या फिर दस साल तक भी लटक सकती है। नीचे लिखा हुआ है ये जो आदेश दिया गया वो सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से है। चयन सूची में शामिल होने के बावजूद उसे भी यहाँ से अधिकार नहीं है कि वो यहाँ पे आकर अपनी मांग करे। मतलब आवेदन के बाद मान लीजिए कि आपका चयन हो भी गया और चयन सूची में आप चयनित भी हो गए, तब भी आपके पास अधिकार नहीं है कि आपकी भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाए। बस सारी बात यहीं पर आप सभी के सामने खत्म हो जाती है। यहाँ पे आप सभी के सामने मांग रखी, हाईकोर्ट ने कहा था कि पैंतालीस दिनों के अंदर भर्ती प्रक्रिया को पूरा कर दिया जाए। उसी को लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये आदेश बरकरार रखने के लिए योग्य नहीं है, सरकार को समय दो, चार पाँच साल लगाने दो, फिर उसके बाद भर्ती पूरी होने दो। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर बजट की घोषणा के बारे में। बजट की घोषणा के अंदर कई बड़ी चीज़ें आप सभी को देखने के लिए मिली हैं, लेकिन जैसा कि हम जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से आपको सिर्फ वही जानकारियां दी जाएंगी जो कि आपके रोजगार से संबंधित होंगी, भर्तियों से संबंधित होंगी, नौकरियों से संबंधित होंगी। इसके अलावा सरकार ने क्या-क्या किया है, एक आप जान सकते हैं, लेकिन उसके बारे में जानकारी यहाँ पे लिखी हुई है कि युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए और आस्था पर जोर दिया गया है। इतिहास का सबसे बड़ा बजट पेश किया गया, ऐसा कहना है सरकार का। और भी तमाम बातें आप सभी के सामने लिखी हुई हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए, योगी के माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिलती है कि हर घर में एक व्यक्ति को देंगे रोजगार। नीचे लिखा है कि मुख्यमंत्री के माध्यम से बताया गया कि यहाँ पे प्रदेश को देश के नंबर वन अर्थव्यवस्था बजट में प्रदेश की दृष्टि पत्र आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। नीचे लिखा हुआ है कि मुख्यमंत्री योगी ने जानकारी दी है कि सरकार ने लोक कल्याण संकल्प पत्र यहाँ से एक तीस, एक सौ तीस संकल्प में से सतानवे संकल्पों को पहले से ही बजट में लागू करने का प्रावधान किया है। संकल्प पत्र की अगर बात की जाए तो 44 नई घोषणा आप सभी को देखने के लिए मिलती हैं और भी तमाम जानकारियां आप सभी के सामने लिखी हुई हैं। इसके अलावा यहाँ से आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेगा कि विधानमंडल के दोनों सदनों में बजट के प्रस्तुत होने के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए मुख्यमंत्री ने बात की कि हर परिवार में से एक व्यक्ति को रोजगार या फिर स्वरोजगार से जोड़ने के लिए सर्वे किया जाएगा। नीचे हालांकि रोजगार और स्वरोजगार के बारे में जानकारी लिखी हुई है, लेकिन ऊपर लिखा हुआ है कि आप सभी को रोजगार दिया जाएगा। फिलहाल भविष्य में क्या होगा इसके लिए इंतजार करना होगा। लेकिन इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है माध्यमिक शिक्षा के अंदर इंटरव्यू खत्म हो जाने से सीधी भर्तियों की नियुक्तियों के बारे में। यहाँ पे लिखा है कि उच्च शिक्षा माध्यमिक शिक्षा की अगर बात की जाए, दोनों के लिए बजट में काफ़ी कुछ देखने के लिए मिला है। एक तरफ जहाँ पे माध्यमिक शिक्षा में इंटरव्यू को खत्म करने का फैसला को लेकर यहाँ से जो लोगों ने वो तारीफ की है, इसके अलावा गुणवत्ता शिक्षा को लेकर तमाम प्रावधान की खुशी जता रहे हैं। यहाँ से अल्लाहपुर की सुबी के माध्यम से जानकारी दी गई है कि यहाँ पे माध्यमिक शिक्षा के अंदर इंटरव्यू खत्म हो जाने के बाद चालीस हज़ार चार सौ दो शिक्षकों के जो चयन है वो हो चुका है और सात हज़ार पाँच सौ चालीस जो पदों का सृजन है वो किया गया है। टोटल मिलाकर अड़तालीस हज़ार आपको जो सीधी भर्तियाँ वो देखने के लिए मिलती हैं। इन शॉर्ट ये है कि माध्यमिक शिक्षा के अंदर सरकार की तरफ से इंटरव्यू खत्म हो जाने के बाद चालीस हज़ार भर्तियाँ पहले से हो चुकी हैं और इसके अलावा लगभग सात हज़ार पाँच सौ पदों पर नई भर्तियाँ आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी। नीचे देखने के लिए मिलता है कि फैसला काफ़ी बेहद महत्वपूर्ण है। इससे कहीं ना कहीं नियुक्ति में गड़बड़ी बंद हो जाएगी और भर्ती प्रक्रिया पूरे तरीके से पारदर्शी देखने के लिए मिलेगी। यह फैसला सराहनीय है, ऐसा कहना है अल्लाहपुर की सुबी के माध्यम से। इससे युवाओं को काफ़ी फायदा देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा धनंजय के माध्यम से भी जानकारी दी गई है। उनका कहना है कि इंटरव्यू खत्म करने से प्रदेश सरकार का सराहनीय निर्णय है। उच्च शिक्षा में गुणवत्ता के लिए कई अच्छे फैसले लिए गए हैं। इसमें राजकीय कॉलेज, स्मार्ट क्लास और भी तमाम चीज़ें आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी। लेकिन नई भर्तियों के विज्ञापन कब तक जारी होंगे, ये सबसे महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि इस प्रकार के बयान तो हम अखबारों के अंदर छाप देती है कि फैसले बहुत सराहनीय हैं, ये हैं वो हैं, लेकिन भर्तियों के विज्ञापन जारी होने काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिलहाल अड़तालीस हज़ार में से लगभग सात हज़ार पाँच सौ पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, जो कि टीजीटी पीजीटी का होगा। संभावना ज़्यादा है कि जून के अंदर इसका विज्ञापन जारी कर दिया जाए।
लेकिन इसी के साथ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है प्राथमिक स्कूलों के अंदर एक शिक्षक के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि बेसिक शिक्षा मंत्री जो पुराने वाले थे उनके माध्यम से बयान दिए जाते थे कि वेतन देना पड़ता है। उन्होंने कहा था कि शिक्षक भर्ती करना कोई बच्चों का खेल नहीं है। उन्होंने ही कहा था कि हमारे पास अनुपात समानुपात पूरे तरीके से पूरा है। जब नए शिक्षा मंत्री आए तो लोगों को उम्मीद थी कि चलो कुछ तो नया देखने के लिए मिलेगा, लेकिन जब उन्होंने पहली बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर बैठक की तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट वायरल हुए कि भाई हमारे पास अनुपात समानुपात बराबर हो गया। इस बात की पुष्टि तब हो गई जब शिक्षा मंत्री के माध्यम से 50 बार अलग अलग प्रकार के बयानों में एक ही बयान दिया गया कि हम पुराने मामलों को पूरा करेंगे, नई भर्ती का कोई प्रस्ताव नहीं है और हमारे पास पर्याप्त संख्या में शिक्षक मौजूद हैं। ऐसा बेसिक शिक्षा मंत्री नए वाले के माध्यम से कहा गया था। अब सवाल ये है कि क्या वो सच बोल रहे हैं या फिर झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि या तो समाचार पत्र झूठ बोल रहे हैं या फिर बेसिक शिक्षा मंत्री झूठ बोल रहे हैं। इसकी जानकारी कौन देगा वो आप यहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि अखबारों के अंदर इस प्रकार की जानकारी आना या तो बेसिक शिक्षा मंत्री जी के खिलाफ षड्यंत्र है या फिर बेसिक शिक्षा मंत्री छात्रों के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं, है ना। दोनों में से कोई एक ही बात हो सकती है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि नगर की अगर बात की जाए चौंतीस परिषदीय स्कूलों में से सिर्फ एक ही शिक्षक मौजूद है। बेसिक शिक्षा की अगर बात की जाए नगर क्षेत्र में स्कूलों की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। नीचे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि नगरीय क्षेत्रों के परिषदीय स्कूलों में भारी असमानता देखने के लिए मिली है। गांव के स्कूलों में जहां सुविधाओं के साथ साथ अगर बात करें छात्रों और शिक्षिकाओं की भरमार है, वहीं शहरी क्षेत्रों में जब बात आती है तो 99 में से 34 स्कूलों में सिर्फ एक ही शिक्षक के माध्यम से पढ़ाई की जा रही है। अब पढ़ाई की जा रही है कि दिन भर उनका 34 स्कूलों का ताला खोलने में और ताला बंद करने में समय निकल जाता है, ये तो आप सभी भी जानते हैं। नीचे लिखा हुआ है कि यहाँ पे एक शिक्षक के माध्यम से पढ़ाई को लेकर अन्य गतिविधियों की जिम्मेदारी संभाले जाने को लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं जो कार्यभार है वो दिया गया है। एकल विद्यालय की संख्या पिछले साल में दो बढ़ गई हैं। इस प्रकार अगर बात की जाए पिछली बार जो संख्या थी बत्तीस थी, इस बार लगभग चौंतीस आपको देखने के लिए मिलती है। बेसिक शिक्षा विभाग के आंकड़े बताते हैं कि महज एक शिक्षक या शिक्षा मित्र के भरोसे चल रहे शहरी क्षेत्रों में चौंतीस स्कूलों में से ऐसे भी हैं जहां पे अगर बात की जाए सौ या इससे ज़्यादा बच्चे हैं। बच्चों के सामने अगर बात की कक्षाओं में हर विषय के संचालन की विभागीय गतिविधि को संचालन के लिए मुख्यालय में अभियानों में भागीदारी में बड़ी चुनौती देखने के लिए मिली है और भी तमाम बातें लिखी हुई हैं। लेकिन इन शॉर्ट में आप सभी को कहना चाहूँ, समस्या ये है कि बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर भर्तियों को लेकर काफ़ी ज़्यादा समस्याएं देखने के लिए मिल रही हैं। ना तो भर्ती हो रही है, ना ही ट्रांसफ़र हो रहे हैं। अगर ट्रांसफ़र के माध्यम से भी यहाँ पर शिक्षक पहुँचा दिए जाएँ तो शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाया जा सकता है, लेकिन सरकार का ध्यान अभी दूसरे मुद्दों पर है। वीडियो को लाइक कर दें। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को राहत के बारे में और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के छात्रों को झटका के बारे में। दोस्तों, आप जानते हैं कि सरकार की तरफ से समय समय पर दो दो तीन तीन महीने बाद याद आता है, फिर उसके बाद वो न्यायालय में चले जाते हैं। एक बार फिर से उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का मामला खत्म नहीं हो रहा है। आपको याद होगा काफ़ी लंबे समय पहले, एक, लगभग एक साल हो चुका है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर एक नंबर कॉमन दिया गया था कोर्ट के माध्यम से।
उस कॉमन नंबर को लेकर काफ़ी लंबे समय तक इंतजार किया गया। अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन किया कि इसको जोड़ दिया जाए, लेकिन नहीं जोड़ा गया। अंत में जब नंबर नहीं जुड़े और यहाँ से कहीं ना कहीं कोई परिणाम जारी नहीं हुआ तो अभ्यर्थियों ने अवमानना याचिका दाखिल कर दी। पीएनबी सचिव को कोर्ट में बुला लिया गया। अब यहाँ से पीएनबी सचिव के माध्यम से और सरकार के माध्यम से इस मुद्दे को चुनौती सुप्रीम कोर्ट में दे दी गई। मतलब ये है कि एक साल के बाद सरकार अब सुप्रीम कोर्ट जा रही है इस मुद्दे को लेकर। इलाहाबाद हाईकोर्ट में सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी के खिलाफ चल रही अवमानना याचिका को लेकर स्थगित कर दिया गया। कोर्ट ने यह आदेश सरकारी वकील के द्वारा दिए गए आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दाखिल विशेष अनुमति याचिका की सुनवाई होने के बाद दिया है। अवमानना कार्रवाई को टालने को लेकर अनुरोध किया गया। कोर्ट ने कहा कि एकल पीठ के फैसले को लेकर विशेष अपील खंडपीठ ने सही करार दिया है और इसी आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। याची को एक अंक देने के मामले को लेकर यह बड़ी संख्या में चयनित लोगों को प्रभावित कर सकता है। कोर्ट ने अवमानना याचिका के दो माह बाद पेश करने को लेकर निर्देश देते हुए कहा है कि राज्य सरकार एसएलपी की स्थिति की अगली सुनवाई की जानकारी दे। कोर्ट ने सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी की उपस्थिति के साफ उपस्थिति भी माफ कर दी है और इसके अलावा कोर्ट ने आदेश दिए हैं कि यहाँ पर उनको किसी प्रकार कोई भी एफिडेविट दाखिल करने को लेकर मामला नहीं है। अब ये जो भी होगा एक नंबर को लेकर वो सुप्रीम कोर्ट में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है रिटायरमेंट की उम्र बढ़ा को लेकर एक याचिका दाखिल की गई है। अगर बात की जाए महाविद्यालयों के अंदर रिटायरमेंट की उम्र के अंदर बढ़ाए जाने को लेकर बीस शिक्षकों के माध्यम से हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल करते हुए मांग की गई है कि यहाँ पे शिक्षकों की जो रिटायरमेंट की उम्र है उसको पैंसठ वर्ष करने की मांग की जा रही है। मामला यह है कि उत्तराखंड, बिहार और एमपी में इसको लेकर कहीं ना कहीं जो पैंसठ वर्ष है वो कर दी गई है, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर अभी ऐसा नहीं है। इसी को लेकर हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करते हुए मांग की गई है कि पैंसठ वर्ष की जो आयु सीमा है वो कर दी जाए। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है कल की तारीख में हुए बजट की घोषणा के बारे में। बजट की घोषणा के अंदर अगर इन शॉर्ट सीधे तौर पर कहा जाए भर्ती को लेकर तो यहाँ पे दस हज़ार पदों पर नई भर्ती की बात की गई है जो कि शिक्षा चिकित्सा विभाग के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे अगर बात की जाए तो आप सभी को देखने के लिए मिलती है तमाम ये घोषणाएँ। इन्हीं घोषणाओं के बीच में एक बड़ी घोषणा आपके सामने लिखी हुई है कि दस हज़ार पदों पर नई भर्तियां आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी और ये जो भी भर्तियां आप सभी की होंगी वो नर्सों की आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें।